नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। क्या जबरदस्त दिन रहा भारत का 2 September में। भारत के लगभग 8 मेडल निकल कर आए हैं दोस्तों इससे। चलिए इस वीडियो में आप जानेंगे कि 3 September को भारत के कितने मेडल इवेंट होने वाले हैं, कितने मेडल और आ सकते हैं और क्या मेडल टैली कहती है। तो सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगी दोस्तों, चैनल पर अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा ताकि थोड़ी सी रीच मिले हमारे कंटेंट को और पैरालंपिक्स को भी थोड़ा सपोर्ट मिले। चलिए यहाँ पर हम चलते हैं स्क्रीन पर। तो दोस्तों 3 September को भारत के लिए कौन-कौन से मैचेस होने वाले हैं, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इस समय पहला इवेंट शुरू होगा तीन ब, एक बजे तेरह मतलब कि एक बजे भारत के समय के अनुसार। मोना अग्रवाल जी और अवनी लेखारा जी खेलेंगी इसमें। 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन है ये S H one qualification. Final भी कल ही खेला जाएगा। मोना जी और हमारी अवनी जी ऑलरेडी भारत के लिए मेडल जीत चुकी हैं, गोल्ड और ब्रॉन्ज। क्या कल से कल दोबारा से वही हो पाएगा? टोक्यो में किया था, यहां भी कर सकती हैं, देखते हैं, चांसेस बहुत हाई रहेंगे। पैरा Athletics में भारत के लिए एक मैच होने वाला है जिसमें भाग्यश्री जाधव जी खेलती हुई नजर आएंगी। वुमेन्स शॉटपुट का ये मैच है, इसमें जान लेते हैं सीजन बेस्ट पर्सनल बेस्ट क्या है, जिससे कि कुछ चांसेस के बारे में पता चल पाए। तो यहां पर जाधव जी का 7.80 है, इनसे ऊपर 9.2, 8.80 एंड बाकी आप देख सकते हैं 8.38, यानी कि सिर्फ दो प्लेयर हमसे ऊपर हैं, बाकी हमारे चांस काफ़ी अच्छे बन रहे हैं। यानी कि तीन प्लेयर्स में से अगर हम किसी एक को भी हरा पाएं या बाय चांस कुछ हो जाए अपसेट कहीं, तो यहाँ पर एक मेडल निकल कर आएगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल चांस लग रहे हैं, राइट। इसके बाद दोस्तों हमारा Archery में इवेंट होने वाला है। पूजा जी खेलेंगी अपना quarter final match, pre quarter final match. ये रिकर्व Archery का होगा 12:30 बजे। अगर जीतेंगे तो दोस्तों लगातार इनके मैचेस चलेंगे और फाइनल मैच भी देखने को मिल जाएगा। देखते हैं कल किस तरह से परफॉर्मेंस इनकी रहती है। कल Athletics की तरफ चलते हैं दोस्तों। रात को लगभग 10:30 बजे आपको दीप्ति जीवन जी का मैच देखने को मिलेगा और दीप्ति जीवन जी ने हीट क्वालिफिकेशन में तो अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन मैं आपको बता दूं यहां पर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड भी क्रिएट कर दिया है इस समय हीट ग्रुप में। तो मतलब कि हमारी बहन के चांसेस सेकंड आने के ज़्यादा लग रहे हैं, बट हीट का रिजल्ट वही फाइनल में हो ज़रूरी नहीं है।
जीवन जी लास्ट में थोड़ा सा स्लो हो गई थी ड्यू टू हीट, तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि उनका पर्सनल बेस्ट या वर्ल्ड रिकॉर्ड के लायक वो स्कोर नहीं बना। बट देखते हैं दोबारा से अपना वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम वापस लेंगी और भारत को मेडल ज़रूर जितवाएंगी। फिर ठीक उसके कुछ देर बाद ग्यारह बजकर पचास मिनट पर मेंस हाई जंप का मैच होगा, जिसमें हमारे शरद कुमार, मरियप्पन जी और शैलेश कुमार खेलने वाले हैं। शरद कुमार जी का सीजन बेस्ट है 1.8, मरियप्पन जी का यहाँ पर सीजन बेस्ट है 1.88 और शैलेश का है 1.79। मरियप्पन जी और शैलेश, अ, शरद कुमार, इनके मेडल के चांस ज़्यादा हैं। बाकी 1.79 शैलेश के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं क्योंकि 1.82, 1.83 वाले, 1.97 वाले और भी खिलाड़ी हैं। तो मैं अगर बात करूं यहाँ पर कितने मेडल आएंगे, इन तीनों में से भारत को एक ही मेडल मिलेगा मेरे हिसाब से, बाकी देखते हैं। फिर कल रात को दोस्तों 12 बजे एक और इवेंट होगा जैवलिन थ्रो का, और ये जैवलिन थ्रो के इवेंट में खेलेंगे अजीत सिंह, रिंकू जी और हमारे सुंदर सिंह गुज्जर जी। अगर हम सीजन बेस्ट की बात करते हैं, क्योंकि सीजन बेस्ट जो है वो इसी साल का है, अजीत सिंह जी का जो है 62 है, वहीं पर रिंकू जी का 59 और गुज्जर भाई का 64। 64 में हमारे गुज्जर भाई के चांसेस बड़े अच्छे बन जाएंगे सिल्वर गोल्ड के, क्योंकि यहीं पर अगर हम बात करें क्यूबा के खिलाड़ी, तो क्यूबा के खिलाड़ी का सीजन बेस्ट और पर्सनल बेस्ट बराबर है। हमें अपने लिमिटेशन से ऊपर जाना पड़ेगा, सीजन बेस्ट से पर्सनल बेस्ट की तरफ, तब हमारा गोल्ड है, ठीक है, हमारा तब बढ़िया मैच मिल जाएगा। क्योंकि अगर गुज्जर भाई का पर्सनल बेस्ट कोई तोड़ सकता है तो रिंकू ही तोड़ सकता है 68 से। तो भारत के लिए इसमें दो मेडल के चांसेस अच्छे हैं, रिंकू भाई और हमारे सुंदर सिंह गुज्जर जी। तो दोस्तों ये कल के पूरे सारे मैचेस होने वाले हैं भारत के लिए। उम्मीद करेंगे कल भारत इन सब में अच्छा करे और एक दो गोल्ड लेकर, एक दो मेडल लेकर, दीप्ति जी गोल्ड निकाल लें, जैवलिन में गोल्ड निकल जाए, तो थोड़ा सा भारत की पोजीशन मेडल टैली में और बेहतर होती हुई दिखाई देगी। जैसे कि आप देख सकते हैं चाइना नंबर वन पर है और भारत की पोजीशन फिलहाल पंद्रह मेडल, तीन गोल्ड, पाँच, अ, सिल्वर और सात ब्रॉन्ज के साथ पंद्रह नंबर पर हम आ चुके हैं। कहाँ तक मेडल टैली में जा सकते हैं दोस्तों, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरे हिसाब से हम लगभग टॉप, अ, फिफ-, फिफ्टीन में कर-, ख़त्म करते हैं तो बहुत बेस्ट परफॉर्मेंस रहेगी। पिछली बार हम टॉप ट्वेंटी फोर में थे, पच-, चौबीस नंबर पर थे, इस बार हम पंद्रह पे रहते हैं तो बहुत अच्छी भारत की इंप्रूवमेंट मान सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलता हूं आपसे नई वीडियो में। I hope आपने चैनल सब्सक्राइब भी कर दिया होगा, सपोर्ट भी कर दिया होगा। मिलते हैं नई वीडियो में, देखते रहिए Pahadi Brothers Official Sports channel. जय हिंद, जय भारत।